bihar police में बम्पर भर्ती निकल के आ रही पुलिस की है, जो कि पूरे भारत के लिए कोई भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है bihar police में। तो इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि bihar police me High kitni रखी गई, कितनी टोटल वैकेंसी, कब से फॉर्म अप्लाई होंगे, रनिंग कितनी रखी गई, सिलेबस क्या रहेगा इसका। तो इसका नोटिफिकेशन आज ही जारी किया गया है, जो बाईस हज़ार के समथिंग वैकेंसी रखी गई है। तो अगर आप बारहवीं पास हो, अगर आपकी अठारह से पच्चीस साल के बीच में उम्र है तो इसमें फॉर्म डाल सकते हो। तो कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं पूरे भारत के। अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले तब भी इसमें फॉर्म डाल सकते हो। बिहार, हरियाणा, पंजाब कहीं के भी रहने वाले हो भारत के, तो इसमें फार्म आप डाल सकते हो। तो कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखिए। तो देख सकते हो इसका फॉर्म अप्लाई कब से होगा। तो फॉर्म इसके अप्लाई की डेट रखी गई, यानी कि आप जो अंतिम डेट रखी गई इसकी वो कितनी रखी गई है, तो बीस सात यानी कि बीस जुलाई तक इसमें आप फॉर्म डाल सकते हो। लास्ट डेट बीस जुलाई रखी गई है। और आवेदन की डेट अगर बात की जाए तो आपके फॉर्म आवेदन होंगे जो कि बीस जून से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। कितने? बीस जून से आप, यानी कि आज से आप दस ग्यारह दिन के बाद फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। तो इसमें कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखते रहिएगा। तो क्या रखी गई, सबसे पहले आप लोगों को क्वालिफिकेशन बता दें। तो ये नोटिफिकेशन देख सकते हो काफ़ी लंबा है, तो आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो फैक्ट हैं वो आप लोगों को बताए देते हैं। तो वीडियो को अभी लाइक नहीं किया तो वीडियो को अभी लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दें आप लोग सब्सक्राइब। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दें, आप लोगों की क्वालिफिकेशन रखी गई बारहवीं पास। अगर आप बारहवीं पास हो तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। अभ्यर्थी जो है, जो उसकी उम्र कब से काउंट होगी, तो देख सकते हो एक आठ दो हज़ार बाईस से एज काउंट की जाएगी आप लोगों की। और यहीं बात की जाए इसमें फॉर्म अप्लाई की, जो अदर स्टेट वाले फॉर्म अप्लाई करेंगे, सपोज करो आप हरियाणा, पंजाब या उत्तर प्रदेश हो तो आप जर्नल में काउंट हो गए। या यहाँ से अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं या हरियाणा पंजाब से अगर S C S T belong करते हो, फॉर्म अप्लाई करते हो, तो वहाँ पर क्या आप जर्नल में बन जाओगे, यानी कि जर्नल में काउंट हो गए। तो यहाँ पर जर्नल वालों की एज अठारह से पच्चीस साल रखी है। वहीं अगर बात की जाए ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो वो सत्ताईस साल तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात की जाए जो यहाँ पर पिछड़े, अत्यंत पिछड़े हैं, तो उन जो ओबीसी के अत्यंत पिछड़े तो अट्ठाईस साल तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात की जाए यहाँ पर अनुसूचित जाति यानी कि एसटी और एससी वाले कैंडिडेट, वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तीस साल तक। और वहीं बात की जाए इसमें जो छूट छूट का आरक्षण मिलेगी, यानी कि आरक्षण जो छूट मिलेगा वो ओनली कैंडिडेट जो बिहार के कैंडिडेट हैं उन्हीं लोगों को इसमें आरक्षण मिलेगा। तो उम्र में छूट उन्हीं लोगों को मिलेगी और जो अदर कैंडिडेट अप्लाई करेंगे दूसरे स्टेट वाले तो उन लोगों को छूट नहीं मिलेगी। तो यहीं पर बात कर लेते हैं कि इनकी हाइट कितनी रखी गई, कितनी आपकी हाइट होनी चाहिए तो फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को बता दें, जो कैंडिडेट जनरल और पिछड़ा यानी कि ओबीसी और जनरल वाले जो बिलोंग करते हैं कैटेगरी से, तो उनकी एक सौ पैंसठ हाइट सेंटीमीटर होनी चाहिए। जो पुरुष कैंडिडेट हैं तो उनकी कितनी हाइट होनी चाहिए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। जो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो उनकी हाइट होनी चाहिए। बेशक आप कहीं से बिलोंग करते हो और आप bihar police में अप्लाई कर रहे हो तो आपकी हाइट जो है जनरल में आप काउंट होंगे तो आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, तब यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे आप लोग। वहीं बात की जाए अगर अत्यंत आप पिछड़े हो और बिहार से बिलोंग करते हो तो एक साठ है तब भी हाइट चल जाएगी आपकी। वहीं बात की जाए जो S C S T candidate हैं तो उनकी 160 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। और सभी वर्गों के लिए महिलाएं हैं जो सभी वर्ग की, तो महिलाओं के लिए यहाँ पर हाइट 155 सेंटीमीटर ओनली रखी गई है। वहीं बात की जाए वहीं बात करी की जाए चेस्ट की, तो लेडीज़ों का चेस्ट नहीं रखा गया है, यानी कि उनकी चेस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। और जो कैंडिडेट पुरुष हैं और जनरल और ओबीसी वाले हैं तो उनका नॉर्मल इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर फूलना अनिवार्य है। और पाँच सेंटीमीटर नहीं फूलेगा तो आप जो है अनफिट माने जाओगे। वहीं बात की जाए जो अत्यंत पिछड़े कैंडिडेट हैं उनके लिए भी यही कैटेगरी रखी गई है, चेस्ट पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए। और जो कैंडिडेट एससी एसटी से बिलोंग करते हैं उनका क्या है, नॉर्मल चेस्ट रखा गया है सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर, यानी कि उनासी से चार पाँच सेंटीमीटर फूलने के बाद चौरासी हो जाना चाहिए। वहीं भी बात की जाए सभी वर्गों की जो महिला कैंडिडेट है, महिला कैंडिडेट का वजन कम से कम जो है अड़तालीस किलो होना चाहिए, इससे कम वजन नहीं होना चाहिए। साफ साफ नोटिफिकेशन में बता रखा। तो चयन प्रक्रिया आपकी क्या रहने वाली है, यानी कि सिलेक्शन प्रोसीजर किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले आपका क्या होगा, एक एग्ज़ाम होगा, लिखित आपका एग्ज़ाम होगा जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम सबसे पहले होगा, जब आप फॉर्म अप्लाई करोगे उसके बाद सबसे पहले आपका एग्ज़ाम होगा। तो एग्ज़ाम होने वाला है, जो एग्ज़ाम होगा वो आपके कितने हंड्रेड क्वेश्चन यानी कि सौ प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आने वाले हैं। और जो एग्ज़ाम आपका होगा वो ऑफलाइन माध्यम से होगा, ऑफलाइन माध्यम से होगा। और एग्ज़ाम जो है ओएमआर सीट पर होगा, जैसे कि आप लोग ओएमआर सीट में टिक मारते हो वही क्वेश्चन देख के आपको गोला भरना होता है। तो आपका पाठ्यक्रम क्या-क्या रहने वाला, पेपर में क्या-क्या आएगा, तो आपके हिंदी के क्वेश्चन आएंगे, अंग्रेजी के आएंगे, गणित आएगी आपकी, सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, विज्ञान, भौतिक विज्ञान और यहाँ पर प्राणी विज्ञान यानी वनस्पति बोटनी आएगी आपकी, और सामान्य ज्ञान आएगी। और, और यहाँ पर देख सकते हो आपकी समसामयिकी यानी कि जो है आपकी आएगी, ये जो करंट अफेयर है वो भी आएगी। और सभी क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप रहने वाले हैं। तो वहीं बात की जाए आपकी जो फॉर्म अप्लाई के, जो फॉर्म अप्लाई होंगे तो आपकी फ़ीस कितनी रखी जाएगी, तो फ़ीस भी आप लोगों को बता दें तो आपकी फ़ीस रखी गई है। अगर आप लोग you are यानी कि जनरल से बिलोंग करते हो, ओबीसी से बिलोंग करते हो और अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप लोगों की फ़ीस रखी गई कितनी है, छः सौ पचहत्तर रुपये आपकी फ़ीस लगेगी, जनरल वाले, ओबीसी वाले या अदर स्टेट वाले हो। अगर आप बिहार के रहने वाले एससी।
या एसटी हो तो आपकी एक सौ अस्सी रुपये फ़ीस लगने वाली है। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखें आप लोग। तो एक सौ अस्सी रुपये लगेगी जो बिहार के कैंडिडेट एससी और एसटी हैं, और वहीं जनरल ओबीसी वालों की, जनरल ओबीसी वालों की रखी गई छः सौ पचहत्तर रुपये फ़ीस। कितनी? छः सौ पचहत्तर रुपये। नेक्स्ट देख लेते हैं, उसके बाद जो कैंडिडेट तीस परसेंट से कम अंक लाएंगे वो फेल हो जाएंगे और तीस परसेंट से ऊपर जाएंगे वो पास हो जाएंगे। जैसे ही एक आप स्टेज पास कर लेते हो, लिखित परीक्षा पास होने के बाद कैंडिडेट कितने बुलाए जाएंगे, वैकेंसी के पाँच गुना बच्चे बुलाए जाएंगे, यानी कि जो एग्ज़ाम होगा उसके पाँच गुना बच्चा बुलाए जाएंगे वैकेंसी के। उसके बाद क्या होगा, आपका फिजिकल होगा, पीटी यानी पीएचडी होगी, आपकी दौड़ होगी, चेस्ट हाइट सब नापा जाएगा। तो आपकी रनिंग कितने होने वाली है, तो आपका जो एग्जाम रनिंग होगी उसमें क्या है, यहाँ पर जो है आपको नंबर मिलेंगे, सौ अंकों का फिजिकल रहने वाला है। सौ अंकों का जो फिजिकल होगा उसमें क्या होगा, सबसे पहले आपकी सोलह सौ मीटर रनिंग होने वाली है, जो पुरुषों के लिए सोलह सौ मीटर रनिंग रखी गई है। टाइम आपको छः मिनट दिया गया है इसमें है, तो टाइम आपको छः मिनट दे दिया गया है इसमें। उसके बाद क्या रखा गया है, यहाँ पर अंक दिए गए हैं। पाँच मिनट से अगर कम में रेस मारोगे तो आपको पचास अंक मिलेंगे, और वहीं बात की जाए पाँच मिनट से बीस सेकंड में मारोगे तो चालीस अंक मिलेंगे। तो यहाँ पर अंक आप अपने हिसाब से देख सकते हो, हम अगर बताएंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो, तो अंक देख सकते हो। उसके बाद आपका ये होने के बाद महिलाओं को दिया गया है, महिलाओं की रनिंग होने वाली यहाँ पर एक किलोमीटर होने वाली है। टाइम दिया जाएगा आपको चार मिनट का, पचास अंक हैं, और यहाँ पर जो कम में मारेगा उसके नंबर कम जुड़ेंगे। तो देख सकते हो अगर चार मिनट बीस सेकंड में मारते हो या चालीस सेकंड में तो आपको तीस ही नंबर मिलेंगे। उसके बाद आपका जो है ये पचास नंबर का फिजिकल हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आपका बचा है पच्चीस नंबर का आपका गोला फेंक होगा, जो कि आपको गोला फेंकना है। सोलह से अगर सत्रह मीटर आप गोला फेंक देते हो तो आपको है नौ अंक मिलेंगे। कितने मिलेंगे? नौ अंक आपको मिलेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है आपको गोला फेंकना पड़ेगा, एक जो गोला होता है। उसके बाद जो है ये पुरुषों के लिए रखा गया, महिलाओं के लिए गोला रखा गया, बारह से तेरह फीट है, नौ अंक मिलेंगे। उसके बाद नीचे आ जाते हैं, ऊंची कूद रखी गई है जिसमें आपको अधिकतम पच्चीस अंक मिलेंगे। तो इसमें क्या है, तो इसमें देख सकते हो ऊंची कूद आपको चार फीट मारनी है। अगर चार फीट आप मारते हो तो आपको कितने अंक मिलेंगे, तो यहाँ पर तेरह अंक आपको दिए जाएंगे। जैसे ही आप कम मारते हो तो उसके बाद आपके अंक घटते जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर पुरुष महिला अभ्यर्थियों के लिए रखा गया तीन फीट हाइट रखी गई है। वहीं अब नीचे आ जाते हैं, अगर आप ये स्टेज पास कर लेते हो, क्वालिफिक जो है क्वालिफाइड कर जाते हो, उसके बाद जो है आपकी, तो देख सकते हो उसके बाद जो है जो आपकी सूची मेधा सूची बनेगी उसमें क्या है, परीक्षा में जो है तीनों स्पर्धाओं दौड़, ऊंची कूद, गोला फेंक अगर आप पास कर लेते हो तो क्या है आपके कुल अंकों के आधार पर जो है मेरिट तैयार की जाएगी, आपकी मेरिट तैयार होगी। उसमें क्या है, अगर जिस हिसाब से वैकेंसी है उसी हिसाब से आपकी मेरिट तैयार की जाएगी। अगर मेरिट तैयार की जाएगी उसमें अगर आप किसी के समान अंक आ जाते हैं तो यहाँ पर इन्होंने बता रखा है किसी इस प्रकार समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में अधिक उम्र वाले को लिया जाएगा। उसमें जो है समान प्राप्त और समान जन्म तिथि वाले अभ्यर्थी की दशा में उच्च, उच्चतर शैक्षणिक जो है शैक्षणिक अर्हता वाले अभ्यर्थियों को लिया जाएगा। यानी कि अगर सपोज करो आपके नंबर एक बराबर हो गए तो उसमें क्या होगा, जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसको लिया जाएगा और उसमें उसमें भी उसके पास अगर अगर अधिक क्वालिफिकेशन है तो उस बच्चे को लिया जाएगा। तो इन्होंने यहाँ पर कैटेगरी बता रखी है। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, सारी जानकारी दे दी। और जो पिछला पेपर हुआ था जो bihar police का, वो अगर आप लोग देखना चाहते हो तो वीडियो आपको मिल जाएगा। तो कल या वीडियो हम डाल देंगे अपने चैनल पर। तो यहाँ पर आपका फिजिकल एलिजिबिलिटी ये रखी गई है। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you guys. तो आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करने के ज़्यादा दिन नहीं मिलेंगे। ओनली आप लोगों के पास कितने तीस दिन आपको टाइम दिया जा रहा है, यानी कि एक महीने के अंदर आपको फॉर्म अप्लाई कर लेना है। तो आपके 20 जून से आपके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो जाएंगे। कितने 20 जून से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और लास्ट डेट आपकी कितनी रखी गई है, 20 जुलाई ही आपको आपकी जो है लास्ट डेट रखी गई है। 20 जुलाई आपकी लास्ट डेट रखी गई है। तो ये ध्यान रखें डेट, आपको इसके बीच में फॉर्म अप्लाई करवा लेना है। तो ये डेट रखी गई है, ओनली एक महीने फॉर्म आपके अप्लाई होंगे।